एवरीवन, इस वीडियो का टॉपिक है what is physics. Physics ने बायोलॉजी और केमिस्ट्री जैसे अन्य नेचुरल science के लिए एक मजबूत आधार तैयार किया है। जब शब्द physics का उपयोग किया जाता है तो ज़्यादातर लोग इस धारणा के कारण सोचते हैं कि यह बहुत कठिन होता है। भौतिकी केवल रॉकेट साइंटिस्ट के लिए नहीं है, ये सभी के लिए है। ये बहुत आसान होता है। मज़ेदार बात यह है कि हम हर समय physics से घिरे रहते हैं, जब आप इसे महसूस करें या ना करें, फिर भी हम physics से हमेशा घिरे रहते हैं और physics के नियमों का पालन करते हैं। <clears throat> Physics विज्ञान का एक पुराना और विस्तृत क्षेत्र है जहां मैटर और एनर्जी का स्टडी किया जाता है। Physics शब्द का अर्थ ग्रीक में नॉलेज ऑफ नेचर है, यानी कि प्रकृति का अध्ययन या प्रकृति का ज्ञान। आमतौर पर भौतिकी का उद्देश्य यूनिवर्स की नेचुरल फिनोमेना को समझना और उनका एनालाइज करना है। कई वैज्ञानिक नियमों द्वारा विशेषता स्टेटमेंट जो कि प्राकृतिक घटनाओं का वर्णन करते हैं, उनका पहले <clears throat> परीक्षण और उनका पुष्टि करता है। यानी physics के जो भी नियम हैं उन्हें पहले वैज्ञानिक परीक्षण करते हैं और उसके बाद उसे पुष्टि करते हैं। Physics को सबसे फंडामेंटल science माना जाता है, जो अन्य सभी नेचुरल science के लिए एक आधार प्रदान करता है। इसलिए physics के बिना हमें यकीन नहीं है कि केमिस्ट्री, बायोलॉजी या कुछ और मौजूद होगा। Physics मेजरमेंट्स, एक्सपेरिमेंट्स और मैथमेटिकल एनालिसिस का उपयोग करता है, जो माइक्रो कॉस्मोस, नैनो वर्ल्ड से लेकर गैलेक्सीज, प्लैनेट्स और सोलर सिस्टम तक सभी चीज़ों के लिए क्वांटिटेटिव फिजिकल लॉ को खोजने के लिए है, जो मैक्रो कॉस्मोस के अंदर है। मैक्रो कॉस्मोस यानी कि बृहद ब्रह्मांड। फिजिसिस्ट यूनिवर्स के आवश्यक मेजरेबल क्वांटिटीज़ जैसे कि electric field, velocity, kinetic energy आदि को ठीक से परिभाषित करने का प्रयास करते हैं। हमारे यूनिवर्स का बिगेस्ट ओरिजिनल डिस्क्रिप्शन की खोज पूरे इतिहास में भौतिकी का एक बड़ा हिस्सा रही है। फिजिसिस्ट इन फंडामेंटल मेजर्ड क्वांटिटीज़ जैसे Newton's law, special relativity, conservation of energy आदि के बीच संबंधों को स्थापित करने का प्रयास करते हैं। ये कोरिलेशन और patterns, equation, charts, words, graphs, models, diagram और अन्य तरीकों के उपयोग द्वारा अच्छी तरह से व्यक्त किए जाते हैं, जो सबसे अच्छे तरीके से रिलेशनशिप को व्यक्त करता है, जिसे ह्यूमन आसानी से समझ सके और उपयोग कर सकें।
History of physics. Physics का अध्ययन सबसे पहले एंशिएंट ग्रीक्स द्वारा किया गया था, जिन्हें अपने आसपास की प्राकृतिक दुनिया को बेहतर ढंग से समझने के लिए उनके प्रयास के कारण प्रारंभिक physics के फाउंडर्स के रूप में उन्हें माना जाता है। प्रारंभिक physics के कुछ महान पर्सन जैसे एरिस्टोटल, सोक्रेट्स और प्लेटो हैं। मॉडर्न physics बाद में 1500 से 16 ईस्वी के दशक के बीच में न्यूटन, कॉपरनिकस और गैलीलियो की स्टडी के साथ आया। मॉडर्न physics ने कई महत्वपूर्ण वैज्ञानिक सफलताओं को देखा है, क्योंकि कई व्यक्तियों ने यूनिवर्स के बारे में अधिक से अधिक खोज की। जैसे यह साइंटिफिक रिवॉल्यूशन के रूप के इस युग में है कि कॉपरनिकस ने पहली बार यह प्रदर्शित किया कि पृथ्वी सूर्य का परिक्रमा कैसे करती है, न कि दूसरे तरीके से। जैसे कि पहले माना जाता था कि पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र है और सूर्य और बाकी सभी चीज़ें पृथ्वी का चक्कर लगाती हैं। गैलीलियो ने कई एस्ट्रोनॉमिकल डिस्कवरी की और कई फंडामेंटल्स physics कॉन्सेप्ट को डिस्क्राइब किया। टेलीस्कोप को परफेक्ट करके गैलीलियो ने प्लेनेटरी सैटेलाइट और सन स्पॉट्स की खोज की। आज की physics न्यूटन्स के बिना मज़ेदार नहीं होगी। यूनिवर्सल ग्रेविटेशन के अपने नियम और गति के तीन नियमों के कारण वह शायद सबसे प्रसिद्ध भौतिक विज्ञानी हैं। जैसे कि हमने अपने physics के अध्ययनों में सबसे अधिक सीखा है, न्यूटन्स को कैलकु न्यूटन को कैलकुलस के अपने आविष्कार का श्रेय दिया जाता है। Branches of physics. Physics को कितने क्षेत्र में विभाजित किया गया है? यद्यपि science और टेक्नोलॉजी की प्रगति के कारण physics की अधिक ब्रांचेस निकलती हैं, पर सामान्यतः physics की ग्यारह मेन कैटेगरी हैं, जैसे कि classical physics, modern physics, atomic physics, nuclear physics, biophysics, geophysics, acoustics physics, mechanic thermodynamics और एस्ट्रोफिजिक्स। क्लासिकल physics यह वह ब्रांच है जो जेम्स क्लार्क मैक्सवेल द्वारा उल्लिखित काइनेटिक थ्योरी एंड थर्मोडायनामिक्स और सर आइजैक न्यूटन द्वारा law of motion and gravitational से संबंधित है। 1900 से पहले क्लासिकल physics की वापसी हुई। physics की इस ब्रांच में मैटर एंड एनर्जी को अलग अलग संस्थानों के संस्थाओं के रूप में माना जाता है, यानी कि इसमें मैटर और एनर्जी दोनों को अलग अलग माना जाता है। क्लासिकल physics की प्रमुख विशेषताओं में से एक Newton's three law of motion है, जो नीचे उल्लिखित दिया है। पहला है law of inertia, action reaction, तीसरा है mass is equal to force is equal to mass into acceleration.
दूसरा है मॉडर्न physics. यह physics की एक ब्रांच है जो theory of relativity and the theory of quantum mechanics से संबंधित है। यहाँ इस मैटर को, यहाँ इस मैटर और एनर्जी को दो अलग अलग संस्थाओं के रूप में नहीं माना जाता, यानी कि इसमें मैटर और एनर्जी को एक ही माना जाता है, एक दूसरे का रूप माना जाता है। मॉडर्न physics के दो स्तंभ है, Albert Einstein's theory of relativity और दूसरा है Max Planck's quantum theory. Nuclear physics. Nuclear physics structure, constitutes, interactions और एटॉमिक न्यूक्लियाई के बिहेवियर से संबंधित है। Atomic physics. Atomic physics nucleus को छोड़कर एटम्स के कंपोनेंट से संबंधित है। यह ज़्यादा आयन्स, इलेक्ट्रॉन्स और न्यूट्रल एटम्स की जांच करता है। जियोफिजिक्स। यह physics की वह ब्रांच है जो पृथ्वी के अध्ययन से संबंधित है। बायोफिजिक्स। जीवों में जीवों की स्ट्रक्चर और बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स का अध्ययन करने के लिए बायोफिजिक्स का कॉन्सेप्ट का उपयोग किया जाता है। मैकेनिकल physics. मैकेनिकल physics का संबंध इस बात से है कि फोर्स मटेरियल ऑब्जेक्ट्स की मोशन को कैसे प्रभावित करता है। अकॉस्टिक्स। अकॉस्टिक्स प्रमुख रूप से सॉलिड, लिक्विड और गैसेस जैसे विभिन्न माध्यमों पर साउंड्स और उनके प्रभावों का अध्ययन करती है। ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स का संबंध इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जैसे कि इंफ्रारेड और लाइट रेडिएशन के मामलों के संबंध में अध्ययन से है। थर्मोडायनामिक्स। यह physics की वह ब्रांच है जो वर्क और एनर्जी के साथ टेम्परेचर और हीट के बीच संबंध से संबंधित है। एस्ट्रोफिजिक्स। दो लैटिन वर्ड्स एस्ट्रो यानी कि स्टार और फिजिक्स यानी कि प्रकृति से डिराइव्ड। एस्ट्रोफिजिक्स यूनिवर्स के अध्ययन से संबंधित है, जैसे कि प्लैनेट्स, स्टार्स और गैलेक्सीज के साथ physics लॉ का उपयोग करना। तो ये थे ब्रांचेस, what is physics और उसके ब्रांचेस।